हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने देखा था कि अर्ली नाइनटीन सेंचुरी में रशिया ने पर्शिया में ऑलरेडी अपना इन्फ्लुएंस इंक्रीज़ कर लिया था। ब्रिटेन को डर था कि कहीं पर्शिया के बाद रशिया अफ़गानिस्तान में न घुस जाए, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो रशिया ब्रिटेन से इंडिया छीनने की भी कोशिश करेगा। उस समय इंडिया में गवर्नर जनरल थे लॉर्ड ऑकलैंड, जो कि 1836 में इंडिया आए थे। उन्होंने इस चीज़ को समझा कि ऐसी स्थिति में ज़रूरत इस बात की है कि अफ़गानिस्तान में जो भी सरकार है वो हमारे कहने पर चले। अफ़गानिस्तान के आमिर उस समय थे दोस्त मोहम्मद। ऑकलैंड ने दोस्त मोहम्मद के साथ एक फ्रेंडली अलायंस बनाने की कोशिश की। दोस्त मोहम्मद भी इसके लिए राज़ी थे, बट उसकी एक कंडीशन थी, और कंडीशन ये थी कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी उसे पेशावर दिला दे, जिसे महाराजा रंजीत सिंह ने 1834 में कैप्चर कर लिया था। But British East India Company Maharaja Ranjit Singh को पेशावर वापस करने के लिए नहीं कह सकती थी। तो इसी कारण की वजह से दोस्त मोहम्मद और लॉर्ड ऑकलैंड के बीच की बातचीत फेल हो गई थी। ऐसे में दोस्त मोहम्मद ने अपनी पोजीशन स्ट्रॉन्ग करने के लिए यूएसएसआर और पर्शिया की तरफ अपना रुख किया। ऑकलैंड को ये बात ख़राब लगी क्योंकि उसको जिस बात का डर था वही होने जा रहा था, इसीलिए उसने अपनी फॉरवर्ड पॉलिसी एक्टिवेट कर दी। फॉरवर्ड पॉलिसी का मतलब है कि दुश्मन हमला करे उससे पहले ही उसे ख़त्म कर दो, बट अटैक करने का कोई कारण भी तो हो। वो ये तो नहीं कह सकता था कि हम इसलिए अटैक कर रहे हैं कि आप रशिया के साथ हाथ मिला रहे हो। एटलीस्ट बताने के लिए कोई जेन्युइन रीज़न तो चाहिए ही था। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने कहा कि अफ़गानिस्तान की गद्दी का असली हकदार है शाह शुजा, और उसी के लिए हम ये लड़ाई लड़ेंगे। एक्चुअली शाह शुजा जो हैं वो 1803 से 1809 तक अफ़गानिस्तान का किंग था, बट 1809 में इसका तख्ता पलट कर दिया गया था और ये भागकर पहले पंजाब गए और फिर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की शरण में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की पेंशन पर जी रहे थे। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने इन्हें पेंशन पर रखा था क्योंकि उनको यकीन था कि एक ना एक दिन ये काम ज़रूर आएगा, और अब वो दिन आ गया था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने शाह शुजा और महाराजा रंजीत सिंह के साथ एक ट्राइपार्टाइट ट्रीटी साइन की। ये ट्रीटी 1838 में साइन की गई थी, जिसमें ये तय किया गया था कि तीनों मिलकर अफ़गानिस्तान पर अटैक करेंगे और दोस्त मोहम्मद को हटाकर शाह शुजा को अफ़गानिस्तान का राजा बनाएंगे। और शाह शुजा राजा बनने के बाद अफ़गानिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को ब्रिटिशर्स के कहने पर चलाएगा। इसके अलावा इंडस के राइट बैंक पर महाराजा रंजीत सिंह जो क्लेम कर रहे थे उसे भी शाह शुजा को मान लेना होगा, और राजा बनने के बाद सिंध पर अफ़गानिस्तान के क्लेम को भी शाह शुजा छोड़ देंगे। यानी ये ट्रीटी इन तीनों के लिए फ़ायदेमंद थी। और इस ट्रीटी के तुरंत बाद अफ़गानिस्तान में अटैक कर दिया गया, जिसे हम अभी मैप के थ्रू समझेंगे। इस वॉर को First Anglo Afghan War कहा गया और ये स्टार्ट हुआ था 1839 में और एंड हुआ था 1842 में।
अफगानिस्तान की कैपिटल काबुल में दोस्त मोहम्मद पर अटैक करने के लिए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के लॉर्ड ऑकलैंड ने जो रास्ता चुना वो कुछ इस तरह था। अफगानिस्तान में एंट्री के लिए इन्होंने बोलन पास के थ्रू क्वेटा से एंट्री की थी। उसके बाद कंधार, फिर गजनी और अंत में काबुल को कैप्चर करना था। आप देख सकते हैं कि इस प्लान में अफगानिस्तान के साउथ से एंट्री हो रही है, यानी ब्रिटिश फौज सिंध से होकर गुजरी है। ये अगर पंजाब से होकर गुजरते तो शायद काबुल जल्दी पहुंच सकते थे, बट महाराजा रंजीत सिंह ने साफ कह दिया था कि ब्रिटिश फोर्सेस पंजाब से एंटर नहीं करेंगी। यही कारण था कि इन्हें सिंध से होकर गुजरना पड़ा। अब यहाँ पर यह भी जान लेना ज़रूरी है कि अफ़गानिस्तान के राजा या अमीर जो हैं वो खुद के पास बहुत ज़्यादा फ़ौज नहीं रखते थे। अफ़गानिस्तान के अमीर फ़ौज के लिए अफ़गान ट्राइबल चीफ्स पर डिपेंड करते थे, जो ट्राइबल ग्रुप्स और उनकी फ़ौज को कमांड करते थे। तो जब भी अफ़गानिस्तान के आमिर को फ़ौज की ज़रूरत होती थी तो इन ट्राइबल चीफ्स के थ्रू ही फ़ौज को इकट्ठा किया जाता था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जहाँ से भी गुजरी उन्होंने इन ट्राइबल चीफ्स को ख़रीद लिया और इस तरह मार्च 1839 में क्वेटा को कैप्चर कर लिया, अप्रैल 1839 में कंधार को, जुलाई 1839 में गजनी को और अंत में अगस्त 1839 में काबुल को भी कैप्चर कर लिया। जब ट्राइबल चीफ्स ही दोस्त मोहम्मद के साथ नहीं थे तो क्या करता बेचारा, उसने सरेंडर कर दिया और इस तरह ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने दोस्त मोहम्मद की जगह शाह शुजा को अगस्त 1839 में अफ़गानिस्तान की गद्दी पर बिठा दिया। इसके बाद ब्रिटिश और सिख ट्रूप्स अफ़गानिस्तान से वापस इंडिया आ गए, बट ब्रिटिश रेजिडेंट और कुछ ट्रूप्स को शाह शुजा के साथ ही छोड़ दिया। इन सोल्जर्स को पता था कि यहाँ लंबे समय तक रहना है तो इन्होंने अपनी फैमिलीज़ को भी यहाँ पर बुला लिया था। शाह शुजा एक क्रूर शासक था, इसीलिए अफ़गान लोगों को ना तो शाह शुजा का शासन पसंद आ रहा था और ना ही ये बात अच्छी लग रही थी कि ये अंग्रेज़ लोग यहाँ पर परमानेंटली रहने लग गए हैं। इनफैक्ट अफ़गान ट्राइबल चीफ्स को भी ये बात खटक रही थी कि शाह शुजा ब्रिटिश पपेट के रूप में काम कर रहा है। एक अफ़गान नेशनलिज्म की भावना यहाँ पर सबके दिलों में उठी और वो ट्राइबल चीफ्स जिन्होंने खुद ब्रिटिशर्स से ब्राइब ली थी वो भी अब शाह शुजा को हटाने के लिए तैयार हो गए। और इसी कारण इन ट्राइबल चीफ्स ने ब्रिटिश खेमों पर अटैक कर दिया, ब्रिटिश रेजिडेंट को मार दिया और साथ ही साथ बहुत सारे सोल्जर्स को भी मार दिया। इस तरह का माहौल देखकर शाह शुजा यहाँ से भाग गया। ऐसे में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को अफगान ट्राइबल चीफ्स के साथ एक ट्रीटी साइन करनी पड़ी और एग्री किया कि सभी ब्रिटिश सोल्जर्स अफगानिस्तान से चले जाएंगे और साथ ही साथ वो वापस से दोस्त मोहम्मद को अफगानिस्तान का आमिर भी बना देंगे। तो इस तरह 1841 में इस ट्रीटी के बाद दोस्त मोहम्मद वापस से अफगानिस्तान का आमिर बना। बट इस पूरे कांड में लॉर्ड ऑकलैंड की बहुत ज़्यादा निंदा हुई। ब्रिटेन से ऑर्डर्स आए कि इसे वापस बुलाओ और नया गवर्नर इंडिया भेजो। इस तरह फरवरी 1841 में लॉर्ड ऑकलैंड को हटाकर लॉर्ड एलनब्रो को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया।
लॉर्ड एलनब्रो को बेइज्जती का बदला तो लेना ही था। उसने 1842 में फिर से अफगानिस्तान पर अटैक किया और सितंबर 1842 में काबुल को कैप्चर कर लिया। बट उसे पता था कि दोस्त मोहम्मद को हटाकर किसी और को अफगानिस्तान का आमिर बनाना अपनी गलती दोहराना होगा, इसीलिए उसने दोस्त मोहम्मद को गद्दी से हटाया नहीं, बल्कि उससे संधि कर ली और कहा कि आप ही अफगानिस्तान के आमिर बने रहिए, बट कोई भी ऐसा काम मत करना जो कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ हो। दोस्त मोहम्मद के लिए भी इसमें कोई नुकसान नहीं था, क्योंकि इस संधि के बाद भी वो अफगानिस्तान के इंडिपेंडेंट रूलर बने रह सकते थे। तो आपने देखा कि जो situation first Anglo Afghan war से पहले थी, ऑलमोस्ट सेम सिचुएशन वॉर के एंड होने के बाद भी थी। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने इस वॉर में ऑलमोस्ट तीन साल वेस्ट किए, करोड़ों रुपए लगाए और हज़ारों सैनिकों को भी खो दिया। मिला कुछ नहीं और बेइज्जती अलग से। तो ये था first Anglo Afghan war. Next video में हम जॉन लॉरेंस की पॉलिसी ऑफ मास्टरली इनएक्टिविटी को देखेंगे और देखेंगे कि सेकेंड Anglo Afghan War क्यों हुआ। इंडिया की हिस्ट्री और INDIAN POLITY को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you for watching and supporting Bookstawa.